Hello everyone, मैं आपको रोहित, आपका दोस्त बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने ideal expert चैनल में। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि गूगल एडसेंस का अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो गूगल एडसेंस का अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपके पास ऑलरेडी गूगल एडमॉब अकाउंट होना चाहिए। अगर आपके पास गूगल एडमॉब अकाउंट ऑलरेडी है तभी आप गूगल एडसेंस का अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। तो अगर आपको नहीं पता कि गूगल एडमॉब का अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसके लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, तो आज हम देखने वाले हैं कि गूगल एडसेंस कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो जो आप गूगल एडमॉब अकाउंट में Gmail ID and user name and password use करते हैं वही आपको गूगल एडसेंस में यूज करना होता है। तो चलिए देखते हैं कि गूगल एडसेंस का अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं।
गूगल एडसेंस का अकाउंट क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउज़र में आना है और ब्राउज़र में सर्च करना है गूगल एडसेंस। जैसे मैं गूगल एडसेंस सर्च कर देता हूँ तो आपके सामने कुछ लिंक्स ओपन हो जाएंगे। जो आपको सेकंड में दिखाई दे रही है Google AdSense earn money from website monetization, ठीक है, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे इस पर हम क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने गूगल एडसेंस का पेज ओपन हो जाएगा। आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है, जब आप गूगल एडमॉब का अकाउंट क्रिएट करते हो तभी आपका गूगल एडसेंस का अकाउंट क्रिएट हो जाता है। इसलिए आपको गूगल एडसेंस में सिर्फ साइन इन करना होता है। जो गूगल एडमॉब में आपने Gmail ID and password use किए थे वही आपको गूगल एडसेंस में भी Gmail ID and password use करना है एंड वो खुद ब खुद साइन इन हो जाएगा। तो मैं अभी साइन इन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं साइन इन पे क्लिक कर देता हूँ तो पेज लोड होगा एंड आपके सामने 2 मिनट आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। तो ये जो गूगल एडसेंस है उसने खुद ब खुद डिटेक्ट कर लिया है जीमेल आईडी एंड पासवर्ड, जो कि हमारे ब्राउजर में by default Google AdMob sign in है, उसका Gmail ID and password default verify कर लिया है। तो उसके बाद में आपको जो गेट स्टार्टेड पे बटन दिख रहा है इस पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देते हैं तो हमारे सामने होम का ऑप्शन आ चुका है। गूगल एडसेंस अकाउंट क्रिएट करना कोई डिफिकल्ट नहीं है, बस आपको ये ध्यान में रखना है, आपको सिर्फ एड्रेस एंड अकाउंट टाइप अच्छे से फिलअप करना है। तो सबसे पहले अकाउंट टाइप में पूछ रहा है आपका इंडिविजुअल है या बिजनेस का है। अगर ये आप खुद के लिए गूगल एडसेंस यूज़ कर रहे हो तो आप इंडिविजुअल पे क्लिक कर सकते हो, अगर आप बिजनेस के लिए कर रहे हो आप बिजनेस पे क्लिक कर सकते हो। तो गूगल एडसेंस है मेरे लिए, इसलिए मैं इंडिविजुअल पे क्लिक कर देता हूँ। अभी यहाँ पे पूछ रहा है नेम, तो मैं नेम अपना फिलअप कर देता हूँ। इसने खुद ब खुद बाय डिफॉल्ट अच्छे से कर लिया है, बट इसको बैक करके मैं अगेन नेम फिलअप कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने नेम फिलअप कर दिया। अभी यहाँ पूछ रहा है एड्रेस लाइन, आपका ये एड्रेस यहाँ पे फिलअप करना है, बट आपको ये ध्यान में रखना है जब गूगल एडसेंस में $10 कंप्लीट होते हैं तब यहाँ पे व्यू एक्शन का ऑप्शन आ जाता है, जिसमें हमें PAN card, voter ID, passport verify करना होता है। जो हमारे गवर्नमेंट आईडी में एड्रेस है वही हमें यहाँ पे वो एड्रेस फिलअप करना होगा, ठीक है। जैसे कि मैं अभी पैन कार्ड का जो एड्रेस वहाँ पे दिया है मैं एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पे एड्रेस अभी क्या करता हूँ तो फिलअप कर देता हूँ। तो मैंने अभी यहाँ पे एड्रेस फिल कर दिया है, बट आपको ध्यान में रखना है पैन कार्ड में जो दिया है एड्रेस लाइन वही आपको एड्रेस लाइन यहाँ पे फिलअप करना है। एंड मेरा सिमिलर एड्रेस लाइन 2 भी है तो मैं इसको कॉपी करके एंड पेस्ट कर देता हूँ। आपको यहाँ पूछ रहा है टाउन सिटी, जो आप सिटी में रहते हो उस सिटी को यहाँ पे फिलअप कर दीजिए। मैं अपनी सिटी फिलअप कर देता हूँ। तो मैंने अभी अपनी सिटी फिलअप कर दी है। अभी यहाँ पे पूछ रहा है पोस्ट कोड। पोस्ट कोड ये 6 डिजिट का होता है जो कि हर एरिया के लिए होता है। अगर आपको पता नहीं कि हमारा पोस्ट कोड क्या है तो आप गूगल में जाके अपना यहाँ पे एड्रेस डाल के which of the post code करके, ठीक है, अपना एड्रेस लाइन डाल दोगे, वैसा ही आपको पोस्ट कोड आपका मिल जाएगा। तो मैं अभी अपना पोस्ट कोड यहाँ पे फिलअप कर देता हूँ। बाद में यहाँ पे पूछ रहा है स्टेट, आप जिस भी स्टेट में रहते हो यहाँ से आप सिलेक्ट करके फिलअप कर दीजिए। मैं अभी सिलेक्ट करता हूँ जो कि मैं महाराष्ट्र में रहता हूँ, इसलिए मैं महाराष्ट्र पे अभी क्लिक कर देता हूँ। जो आपको यहाँ पे फ़ोन नंबर दिख रहा है वो अभी ऑप्शन में दिख रहा है, बट आपको ये ध्यान में रखना है फ़ोन नंबर फिलअप करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जब हमारे गूगल एडसेंस में $10 कंप्लीट होते हैं तो कुछ वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाते हैं, जैसे पैन कार्ड या फिर वोटर आईडी, पासपोर्ट जो मैंने अभी अभी बताया, वो कंप्लीट होने के बाद, वेरिफिकेशन होने के बाद आपके एड्रेस पे 6 डिजिट का गूगल एडसेंस के तरफ पिन आता है। तो इसलिए अगर वो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं आपके एड्रेस के लिए, एड्रेस पे आने के लिए, तो आपको डायरेक्ट फ़ोन कर सकते हैं अगर आपने फ़ोन नंबर फिलअप किया तो। इसलिए आपको ये ध्यान में रखना है कि अपना फ़ोन नंबर देना ज़रूरी है। तो मैं अपना फ़ोन नंबर यहाँ पे फिलअप कर देता हूँ। जैसा ही मैं अपना फ़ोन नंबर फिलअप करता हूँ यहाँ पे अभी मैं सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पे क्लिक होने के बाद यहाँ पे आ रहा है thank you for submitting your address. तो हमारा गूगल एडसेंस क्रिएट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपना इजीली गूगल एडसेंस क्रिएट कर सकते हो।
तो I hope guys आपको समझ में आया होगा कि गूगल एडसेंस का अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर देना, हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।